नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tiwari Academy में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 10 के सामाजिक विज्ञान में अर्थशास्त्र के अध्याय 2 के विषय में। अर्थशास्त्र का अध्याय 2 जिसका शीर्षक है भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक। तो चलिए शुरू करते हैं इस अध्याय को और बढ़ते हैं इस वीडियो में आगे। सबसे पहले हमें देखना है आर्थिक कार्यों के क्षेत्रक। दोस्तों, इस अध्याय के पहले पृष्ठ के पहले पैराग्राफ में हमें यह दिया गया है कि ये जो चित्र हैं ये हमें बताते हैं कि लोग किस प्रकार से अपनी अलग-अलग आर्थिक गतिविधियों में जिसके द्वारा वो अपनी जीविका चलाते हैं उसमें कार्यरत हैं। और इनमें से बहुत सारी जो गतिविधियां हैं वो वस्तुओं का उत्पादन करती हैं और कुछ अन्य जो हैं वो सेवाओं का सृजन करती हैं, है ना, यानी वो सेवा क्षेत्र में आती है। ये सब क्या होता है यह सब हम विस्तार से इस अध्याय में पढ़ेंगे। प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र क्या है, है ना। ठीक है दोस्तों, ये गतिविधियां हमारे चारों ओर हर समय संपादित होती रहती है। हम जब भी अपने घर से निकलकर कहीं बाहर जाते हैं बाज़ार में सामान खरीदने, तो जिस दुकानदार से हम सामान खरीदते हैं वह दुकानदार भी इसी आर्थिक गतिविधि में कार्यरत हमें मिलता है, है ना। हर वो काम जिससे आजीविका चलाई जाती है वो सब कुछ आर्थिक गतिविधियों के अंतर्गत ही आता है, है ना। दोस्तों, यहाँ तक कि हमारे बोलने में भी यह झलकती है। हम इन गतिविधियों को कैसे समझ सकते हैं? इन्हें समझने का एक तरीका यह है दोस्तों कि कुछ महत्वपूर्ण मानदंडों के आधार पर इन्हें विभिन्न समूहों में वर्गीकृत कर दिया जाए, यानी बांट दिया जाए, और इन समूहों को क्षेत्रक भी कहते हैं। उसी के विषय में तो हम इस अध्याय में पढ़ेंगे। उद्देश्य और किसी महत्वपूर्ण मानदंड के आधार पर इन्हें अनेक तरीकों से वर्गीकृत किया जा सकता है। चलिए देखते हैं। दोस्तों, प्राकृतिक संसाधन के प्रत्यक्ष उप-, उपयोग पर आधारित अनेक गतिविधियां हैं। आप समझ रहे हैं, प्रकृति ने हमें बहुत सारे संसाधन दिए हैं और उन्हें हमने विस्तार से पढ़ा भी है, जाना भी है। जल हो गया, वायु हो गए आदि। दोस्तों, जैसे कपास की खेती की अगर हम बात कर लें तो ये भी प्राकृतिक संसाधन में आता है और ये एक मौसमी फसल है। कपास के पौधों की जो वृद्धि है, विकास है, उसके लिए मुख्यतः ना कि पूर्णतया प्राकृतिक कारकों जैसे कि वर्षा का, है ना, बारिश का, सूर्य के प्रकाश का यानी धूप का और जलवायु, इन सब पर ये निर्भर होता है। दोस्तों, इसीलिए कपास एक प्राकृतिक उत्पाद है। और इसी प्रकार से अगर हम बात करें डेयरी उत्पादन की, तो हम जानते हैं कि ये भी एक प्राकृतिक गतिविधि से हमें प्राप्त हुए उत्पाद है, इसमें भी, डेयरी में भी, है ना। जैसे कि अगर हम बात करें डेयरी उत्पादन में तो पशुओं की जैविक प्रक्रिया, चारा आदि की उपलब्धता पर हम निर्भर होते हैं। तो दोस्तों, इसका उत्पाद दूध भी जो है वो एक प्राकृतिक उत्पाद है। इसी प्रकार से खनिज हो गया, अयस्क हो गया, ये सब भी प्राकृतिक उत्पाद है। और जब हम प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके किसी वस्तु का उत्पादन करते हैं, समझिएगा। तो इसे कहते हैं प्राथमिक क्षेत्रक, यानी कि जो तीन क्षेत्रक हमें इसमें पढ़ने हैं, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक, उसमें से जो प्राथमिक है उसका अर्थ क्या हुआ ये आप समझ गए कि जब हम प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके किसी वस्तु का उत्पादन करते हैं तो इसे प्राथमिक क्षेत्रक की गतिविधि कहा जाता है। अब प्रश्न है प्राथमिक क्यों? तो दोस्तों क्योंकि यह उन सभी उत्पादों का आधार है जिन्हें हम निर्मित करते हैं, है ना। हम अधिकांश प्राकृतिक उत्पाद जो हैं कृषि, डेयरी, मत्स्य, है ना, वनों से प्राप्त करते हैं और इसीलिए इस क्षेत्र को कृषि और सहायक क्षेत्र भी कहा जाता है। मुझे उम्मीद है आपको इस समझ में आ गया है। अब समझते हैं द्वितीय क्षेत्र क्या होता है। दोस्तों द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत प्राकृतिक उत्पादों को विनिर्माण प्रणाली के जरिए अन्य रूपों में परिवर्तित किया जाता है। इसे और अच्छे से समझिए। जैसे हमने पहले प्राकृतिक उत्पाद लिया है ना, मान लीजिए कि यह उत्पाद अभी भी कच्चे उपयोग, कच्चे पदार्थों में आता है, यानी कि हम जो है इसका उप-, सीधे उपभोग नहीं कर सकते। हमारे उपभोग के लिए या हमारी ज़रूरतों की पूर्ति के लिए उसे हमने मॉडिफाई करने की अभी आवश्यकता बची हुई है। तो द्वितीय क्षेत्र यही काम करता है। जैसे मैदे से, आटे से बिस्किट बना देना, फिर जो बिस्किट हम खाते हैं, है ना, हमें मिल जाता है, हम खा लेते हैं, तो जो बिस्किट है वो क्या है, हम जानते हैं कि मैदे वगैरह से बना हुआ है, लेकिन उसे देखकर हम ये नहीं बता सकते कि ये किस किस चीज़ों से मिला हो, मिल करके बना हुआ है। बहरहाल जो भी हो, वो जो बिस्किट है वो द्वितीय क्षेत्र का उत्पादन है, है ना। ठीक है, और अच्छे से समझते हैं। देखिए, यहाँ वस्तुएं सीधे प्रकृति से उत्पादित नहीं होती बल्कि निर्मित की जाती है, इसीलिए विनिर्मा-, विनिर्माण की प्रक्रिया अपरिहार्य है, है ना, आवश्यक है। दोस्तों प्रक्रिया किसी कारखाने या किसी कार्यशाला या घर में भी हो सकती है। जैसे कपास के पौधे से प्राप्त रेशे का उपयोग करके हम सूत काटते हैं और कपड़ा बुनते हैं, है ना। गन्ने की यहाँ पे बात की जा रही है कि गन्ने को कच्चे, अ, माल के रूप में उपयोग करके हम चीनी और गुड़ तैयार करते हैं। मिट्टी से ईंटें बनाते हैं और ईंटों से घर और भवनों का निर्माण होता है। चूँकि यह क्षेत्रक क्रमशः संवर्धित विभिन्न प्रकार के उद्योगों से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसे औद्योगिक क्षेत्रक भी कहा जाता है, यानी द्वितीय क्षेत्रक को औद्योगिक क्षेत्रक भी कहा जाता है, आप याद रखिएगा। इसके बाद दोस्तों प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्र के अतिरिक्त आर्थिक गतिविधियों की एक तीसरी कोटि भी है जिसे तृतीय क्षेत्र कहा जाता है, जो तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आती है और ये दोनों क्षेत्रकों से अलग है, यानी भिन्न है। कैसे, इसे समझिए। ये गतिविधियां प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्र के विकास में मदद करती है। मदद कैसे करती है? मान लीजिए आपको मैदे से बिस्किट बनाना है, तो वो मैदा उस बिस्किट बनाने वाले तक कौन पहुंचाएगा? ये तृतीय क्षेत्र के लोग। बिस्किट बनने के बाद में फैक्ट्री ने बिस्किट बना दिए, यहाँ पे जिम्मेदारी खत्म नहीं होती। बिस्किट के जो पैकेट्स हैं वो हम तक पहुंचने चाहिए, है ना, यानी उपभोक्ता तक पहुंचने चाहिए। कौन पहुंचाएगा? ये काम तृतीय क्षेत्र के लोग करते हैं। समझ रहे हैं आप? इसीलिए यहाँ पे लिखा है कि ये गतिविधियाँ प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्र के विकास में मदद करती है। दोस्तों, ये गतिविधियाँ स्वतः वस्तुओं का उत्पादन नहीं करती, बल्कि उत्पादन प्रक्रिया में सहयोग या मदद करती है। प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्रक द्वारा उत्पादित जितनी भी वस्तुएं हैं उनको थोक एवं खुदरा विक्रेताओं को बेचने के लिए ट्रकों और ट्रेनों के द्वारा परिवहन करने की ज़रूरत पड़ती है, यह हम जानते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर यही बताया गया है कि उत्पादन और व्यापार में सहूलत, सहूलियत के लिए टेलीफोन पर दूसरों से बातचीत करना, है ना, संवाद करना, पत्राचार करना, बैंकों से कर्ज लेने की भी आवश्यकता पड़ती है। परिवहन, भंडारण, संचार, बैंक सेवाएं और व्यापार तृतीय गतिविधियों के ये कुछ उदाहरण हैं। ठीक है दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये तीनों क्षेत्र समझ में आ गए होंगे। और मैं आपको बता दूं कि ये जो तृतीय क्षेत्र है यह सेवा प्रदान करता है, इसलिए इसे सेवा क्षेत्रक भी कहा जाता है। दोस्तों, सेवा क्षेत्रक में कुछ ऐसी अपरिहार्य सेवाएं हैं जो प्रत्यक्ष रूप से वस्तुओं के उत्पादन में सहायता नहीं करती। जैसे हम शिक्षकों, डॉक्टरों, धोबी, नाई, मोची और वकील जैसे कुछ व्यक्तिगत सेवाएं उपलब्ध कराने वाले और प्रशासनिक लेखाकरण कार्य करने वाले लोगों की आवश्यकता हमें होती है, हम जानते हैं, है ना। डॉक्टर की आवश्यकता हमें पड़ती है हम जब बीमार होते हैं, टीचर की हमें आवश्यकता पड़ती है, है ना, हमें जब पढ़ाई करनी होती है शिक्षकों की आवश्यकता है, है ना, नाई की हमें आवश्यकता है, मोची की है, धोबी की है, सबकी हमें आवश्यकता है। तो दोस्तों, वर्तमान समय में सूचना प्रौद्योगिकी पर आधारित कुछ नवीन सेवाएं भी हैं, जैसे कि internet cafe, ATM, booth, call centre, software company आदि। ये सब भी बहुत महत्वपूर्ण हो गए हैं और ये सब की सब सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। अब हम बात करते हैं तीन क्षेत्रकों की तुलना की, यानी अब हम कंपैरिजन पर आते हैं। दोस्तों, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र अलग-अलग उत्पादन कार्यों में काफ़ी अधिक मात्रा में वस्तु और सेवाओं का उत्पादन इनमें होता है, ठीक है ना दोस्तों। साथ ही उन क्षेत्र को, इन क्षेत्रकों में काफ़ी अधिक संख्या में लोग वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए काम भी करते हैं, है ना। बिना लोगों के यह संभव है ही नहीं। इसीलिए दोस्तों, अगले चरण में यह देखना है कि प्रत्येक क्षेत्रक में कितनी वस्तुएं और सेवाएं उत्पादित होती हैं और कितने लोग उस क्षेत्र में काम करते हैं, यानी प्राथमिक में कितने, द्वितीयक में कितने और तृतीयक में कितने। दोस्तों, किसी अर्थव्यवस्था में कुल उत्पादन और रोजगार की दृष्टि से एक या अधिक क्षेत्रक प्रधान हो सकते हैं, जबकि अन्य क्षेत्रक अपेक्षाकृत छोटे आकार के होते हैं। प्रत्येक क्षेत्र की विविध वस्तुओं और सेवाओं की हम गणना कैसे करते हैं और कुल उत्पादन को कैसे जानते हैं। दोस्तों, हम सोचते हैं कि हजार, हम सोच सकते हैं कि हजारों की संख्या में उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं की गणना करना एक असंभव कार्य है, लेकिन दोस्तों, यह न केवल वह, ये जो है, ये न केवल वृहद कार्य है, बल्कि हम आश्चर्यचकित भी होंगे कि हम कारों और कंप्यूटरों, किलो, फर्नीचरों, इनकी संख्या का योगफल कैसे कर सकते हैं।
ये अत्यंत बेतुकी बातें हैं दोस्तों, हम बिल्कुल यही सोचते हैं। इस समस्या के समाधान के लिए अर्थशास्त्रियों का सुझाव है कि वस्तुओं और सेवाओं की वास्तविक संख्याओं का योग करने के स्थान पर उनके मूल्य का उपयोग किया जाना चाहिए। जैसे दस हज़ार किलोग्राम गेहूं आठ रुपये प्रति किलोग्राम की दर से बेचा जाता है, तो गेहूं का मूल्य कितना हो गया? अस्सी हज़ार रुपये, है ना। दस रुपये प्रति नारियल की दर से पाँच हज़ार नारियल का मूल्य पचास हज़ार रुपये होगा। इसी प्रकार से दोस्तों तीनों क्षेत्रकों के वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य की गणना की जाती है और उसके बाद योगफल प्राप्त करते हैं। अब दोस्तों ध्यान रखिए कि यहाँ एक सावधानी बरतने की हमें ज़रूरत है। उत्पादित और बेची गई प्रत्येक वस्तु या सेवा की गणना करने की ज़रूरत हमें नहीं है, केवल अंतिम वस्तुओं और सेवाओं की गणना का ही औचित्य है। उदाहरण के तौर पर मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जो है बिस्किट का एग्जाम्पल दिया हुआ है, मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए कि हमने आटा जो है गेहूं से आटा बनाया, गेहूं उत्पादित किया और फिर उससे उसको आटे में कन्वर्ट किया। अब आटे को हमें काउंट करने की आवश्यकता नहीं है, है ना। क्या करने की आवश्यकता है? उसको बिस्किट कंपनी में भेज देंगे, वो बिस्किट कंपनी अलग-अलग जगहों से अलग-अलग चीज़ें लेगी, बिस्किट बनाएगी और अंत में हम क्या करेंगे कि जो बिस्कुट है, हम जानते हैं कि वो अंतिम उत्पाद है, क्योंकि अब उसे सीधे उपभोग किया जा सकता है, उपयोग उपभोग में लिया जा सकता है। तो इसलिए अब हम ये करेंगे कि बिस्कुट अंतिम उत्पाद है, वह वस्तु जो उपभोक्ताओं तक के पहुंचती है, तो हम सिर्फ उसके मूल्य की गणना करेंगे कि वह कितने रुपए प्रति पैकेट में बिक गया या उसका मूल्य हमें क्या प्राप्त हुआ। हमें अलग-अलग जो उसमें चीज़ें उपयोग में लाई गई उनकी गणना करने की आवश्यकता नहीं है। मुझे उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी, है ना। दोस्तों यहाँ पर यह बताया गया है कि अभी जो उदाहरण हमने देखा इसमें अंतिम वस्तु के विपरीत गेहूं और आटा जैसी वस्तुएं मध्यवर्ती वस्तुएं हैं। मध्यवर्ती वस्तुएं अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के निर्माण में इस्तेमाल की जाती है और अंतिम वस्तुओं के मूल्य में मध्यवर्ती वस्तुओं का मूल्य पहले से ही शामिल होता है। बिस्किट का पैकेट जो बेटे बेचेगा वो उसके अंदर उसमें उपयोग किए जाने वाले आटे, मैदे सबका खर्च उसमें जोड़ेगा, उसके बाद ही बिस्किट के पैकेट का जो मूल्य है वो तय होगा, है ना। दोस्तों बिस्कुट अंतिम वस्तु के मूल्य साठ रुपये में पहले से ही आटे का मूल्य दस रुपये शामिल है और इसी प्रकार से अन्य सभी मध्यवर्ती वस्तुओं का मूल्य भी इसमें शामिल होगा। इसीलिए दोस्तों गेहूं और आटे के मूल्य की अलग-अलग गणना उचित नहीं है, क्योंकि तब हम एक ही वस्तु के मूल्य की गणना कई बार करते हैं। पहले आटे की कैलकुलेशन करेंगे, फिर मैदे की, फिर ऐसा नहीं, सीधे बिस्कुट की की, अंतिम उत्पाद की की, और जिससे हम बार-बार होने वाली कैलकुलेशन से, उसके दोहराने से बच जाते हैं, है ना। दोस्तों अंतिम वस्तु बिस्किट के रूप में मूल्य की कई बार गणना हम ऐसे में कर सकते हैं, जिससे हम इसमें बचते हैं। दोस्तों अब देखिए, एक जानकारी हमें यहाँ दी गई है कि किसी विशेष वर्ष में प्रत्येक क्षेत्र के द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तुओं, अंतिम वस्तु क्या होती है आप समझ गए, जिसे डायरेक्ट अब जो है उपभोग किया जा सकता है, उपयोग में लाया जा सकता है, है ना। तो क्या लिखा है, प्रत्येक क्षेत्र के द्वारा यानी प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक अंतिम वस्तुओं जिनकी अभी हमने बात की या सेवाओं का मूल्य उस वर्ष में क्षेत्रक के कुल उत्पादन की जानकारी प्रदान करता है कि कितना उत्पादन हुआ है। बिल्कुल बात सही है दोस्तों। तीनों क्षेत्रकों के उत्पादन के योगफल का देश का सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं, तीनों क्षेत्रकों के देश उत्पादनों के योगफल को। ठीक है, आप समझिए। अब हमने देखा कि भाई प्राथमिक क्षेत्र में कितना उत्पादन हुआ, फिर हमने देखा द्वितीय क्षेत्र में कितना उत्पादन हुआ, तृतीय क्षेत्र में कितना उत्पादन हुआ, और फिर हमने इसको जोड़ दिया। तो तीनों क्षेत्रों के उत्पादनों का जो योगफल है इसको कहा जाएगा सकल घरेलू उत्पाद, इसे ही कहा जाता है जीडीपी। अब आपसे कोई जीडीपी पूछे तो आप बता देंगे क्या होती है, है ना। दोस्तों, किसी देश के भीतर किसी विशेष वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य है सकल घरेलू उत्पाद। दोस्तों, है ना, इसे इस तरह से लिखा जाता है। अर्थव्यवस्था की विशालता को प्रदर्शित करता है कि किस देश की अर्थव्यवस्था कितनी बड़ी है। दोस्तों, यहाँ पर यह बताया गया है कि भारत में सकल घरेलू उत्पाद मापन जैसा कठिन कार्य केंद्र सरकार के मंत्रालय द्वारा किया जाता है और ये जो मंत्रालय है ये राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के विभिन्न सरकारी विभागों की सहायता से वस्तुओं और सेवाओं की कुल संख्या और उनके मूल्य से संबंधित सूचनाएं एकत्र करता है और तब जीडीपी यानी सकल घरेलू उत्पाद का अनुमान करता है। मुझे उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी। दोस्तों, अब हम देखते हैं क्षेत्रकों में ऐतिहासिक परिवर्तन को। दोस्तों, सामान्य रूप से अधिकांश विकसित देशों का जो इतिहास है उसमें यही देखा गया है कि विकास की जो प्रारंभिक अवस्थाएं हैं उसमें प्राथमिक क्षेत्र की अगर हम बात करें तो वो आर्थिक सक्रियता का सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्र कहलाता है, है ना। वो कृषि और आदि प्राकृतिक संसाधनों के सीधे उत्पादन से जुड़ा हुआ है, हम जानते हैं। और जैसे जैसे कृषि प्रणाली परिवर्तित होती गई, कृषि क्षेत्र समृद्ध होता चला गया। दोस्तों, वैसे वैसे पहले की तुलना में अपेक्षाकृत अधिक उत्पादन इसमें होने लगा। अब अनेक लोग दूसरे कार्य करने लगे, शिल्पियों व्यापारियों की संख्या में वृद्धि हो गई, क्रय विक्रय की गतिविधियां कई गुना बढ़ गई। इसके अतिरिक्त अनेक लोग परिवहन, प्रशासक और सैनिक कार्य आदि में जुड़े थे। लेकिन दोस्तों, फिर भी अवस्था में अधिकांश उत्पादित वस्तुएं प्राकृतिक उत्पाद थी जो प्राथमिक क्षेत्रक में आती थी और अधिकांश लोग इस क्षेत्रक में रोजगार करते थे। दोस्तों, लंबा समय बीतने के बाद यानी सौ वर्षों से अधिक के बाद और विशेषकर विनिर्माण विनिर्माण की नवीन प्रणाली के प्रचलन के कारखाने अस्तित्व में आए, है ना। अलग-अलग उद्योगों की शुरुआत हुई, अलग-अलग कारखानों का निर्माण किया गया और उनका प्रसार धीरे-धीरे होने लगा और ये फैलते चले गए।
दोस्तों, जो लोग पहले खेतों में काम करते थे उनमें से बहुत अधिक लोग अब कारखानों में काम करने लग गए हैं। उन्हें कारखानों में काम करने के लिए मजबूर किया गया, जैसा कि हमने इतिहास में पढ़ा है, आप जानते हैं। दोस्तों, कारखानों में सस्ती दरों पर उत्पादित वस्तुओं को का लोग इस्तेमाल करने लग गए। कुल उत्पादन एवं रोजगार की दृष्टि से द्वितीय क्षेत्र सबसे महत्वपूर्ण हो गया और इस कारण अतिरिक्त समय में भी काम होने लगा। और दोस्तों, इसका क्या मतलब है कि क्षेत्रकों का महत्व परिवर्तित होते चले गया है ना। अब प्राथमिक क्षेत्रकों का इतना महत्व संभवतः नहीं रहा, संभवतः इतने समय के बाद जितना कि पहले हुआ करता था। दोस्तों, विगत सौ वर्षों में विकसित देशों में द्वितीय क्षेत्र से तृतीय क्षेत्र की ओर पुनः बदलाव हुआ, यानी पहले प्राथमिक से द्वितीयक की ओर, फिर द्वितीयक से तृतीयक की ओर। दोस्तों, कुल उत्पादन की दृष्टि से सेवा क्षेत्र का महत्व बढ़ गया है। अधिकांश श्रमजीवी लोग सेवा क्षेत्र में ही नियोजित हैं। विकसित देशों में यही सामान्य लक्षण देखा गया है। दोस्तों, भारत में तीनों क्षेत्रों का कुल उत्पादन और रोजगार कितना है? पिछले वर्षों में विकसित देशों में देखे गए पैटर्न के आधार पर क्या भारत में भी परिवर्तन हुआ है? हम इसे अगले खंड में समझने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, भारत में प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र, चलिए समझते हैं। इस आलेख को देखिए, इसमें यह जो नीला रंग है ये हमें बता रहा है प्राथमिक क्षेत्रक द्वारा किया गया उत, कुल उत्पादन, है ना, यानी सकल घरेलू उत्पादन को हम यहाँ पर देख रहे हैं, सकल घरेलू उत्पाद को। उसमें जो लाल रंग है वो हमें बता रहा है द्वितीय क्षेत्र को, और यह जो रंग आप देख रहे हैं लाइट ग्रीन आप इसे कह सकते हैं, ये तृतीय क्षेत्र को दर्शा रहा है, है ना। तो आप देख सकते हैं कि 1973 और 74 की अगर हम बात करें तो उस समय इसकी कहानी कुल उत्पादन की 5 लाख के आसपास थी, और 2013-14 में, जो कि वो अंतिम वर्ष है जिसमें हमने अभी तक के इसकी गणना करी है, उसमें यह 5 लाख से बढ़कर के कितनी हो गई है, 55 लाख हो गई। ठीक है दोस्तों, तीनों क्षेत्रकों के द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं को दिखाता है ये आलेख। एक और दो वर्षों उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर और दो हज़ार तेरह चौदह के उत्पादन को ये हमें दिखा रहा है। हमने इन दो वर्षों के लिए आंकड़ों का उपयोग किया है और क्योंकि हर आंकड़े तुलनीय और प्रमाणिक है, हम देख सकते हैं कि 40 वर्षों में कुल उत्पादन में कितनी समृद्धि हुई है। ठीक है दोस्तों, अब समझते हैं कि उत्पादन में तृतीय क्षेत्र का बढ़ता महत्व क्या है। दोस्तों, वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर और दो हज़ार तेरह चौदह के बीच 40 वर्षों में यद्यपि सभी क्षेत्रकों में उत्पादन में वृद्धि तो हुई है, परंतु सबसे अधिक वृद्धि तृतीय क्षेत्र के उत्पादन में हुई है। आप देख सकते हैं यहाँ पे तृतीय क्षेत्र जो है इसका जो योगदान है वो सबसे अधिक यहाँ पे दिखाई दे रहा है, है ना। दोस्तों, वर्ष तेरह चौदह में भारत में प्राथमिक क्षेत्र को प्रतिस्थापित करते हुए तृतीय क्षेत्र सबसे बड़े उत्पादक क्षेत्र के रूप में उभर गया, है ना।
दोस्तों, किसी भी देश में अनेक सेवाओं जैसे कि अस्पताल, शैक्षिक संस्थाएं, डाक, तार सेवा, थाना, कचहरी, ग्रामीण प्रशासनिक कार्यालय, नगर निगम, रक्षा, परिवहन, बैंक, बीमा कंपनी आदि, इन सभी की आवश्यकता होती है, यह हम जानते हैं और इन्हें बुनियादी सेवाएं भी माना जाता है। किसी विकासशील देश में इन सेवाओं के प्रबंधन की जिम्मेदारी सरकार उठाती है, यानी ये जिम्मेदारी किसकी होती है? सरकार की होती है। ठीक है दोस्तों, द्वितीय कृषि एवं उद्योग के विकास में परिवहन, व्यापार, भंडार जैसी सेवाओं का विकास किया जाता है और प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्र का विकास जितना ज़्यादा होगा, ऐसी सेवाओं की मांग उतनी ही अधिक होती चली जाएगी। भाई ज़्यादा उत्पादन होने लगा तो ज़्यादा लोगों की आवश्यकता पड़ेगी जो उन्हें उस उत्पाद को उपभोक्ताओं तक के, जो उसका उपभोग करते हैं, उपयोग करते हैं, उन तक पहुँचाए, है ना। तो स्वभावतः हम यहाँ देख सकते हैं, साधारण रूप से, सॉरी स्वभावतः नहीं, कि इनकी जो मांग है तृतीय क्षेत्र के लोगों की, वो धीरे-धीरे बढ़ती चली जाएगी। बीमारी अधिक फैलेगी, जनसंख्या अधिक बढ़ेगी तो, और बीमारी अगर अधिक बढ़ी तो अधिक डॉक्टरों की आवश्यकता पड़ेगी, है ना। बच्चों की संख्या में वृद्धि होती है तो अधिक शिक्षकों की आवश्यकता पड़ती है। मुझे उम्मीद है कि आप बात समझ रहे हैं। दोस्तों, तृतीय, जैसे जैसे आय बढ़ती है, कुछ लोग अन्य कई सेवाओं जैसे कि रेस्टोरेंट, पर्यटन, शॉपिंग, निजी अस्पताल, निजी विद्यालय, व्यावसायिक प्रशिक्षण इत्यादि की मांग शुरू कर देते हैं। नगरों में, विशेषकर बड़े नगरों में, इस द्रुत परिवर्तन को हम देख सकते हैं, देखा जा सकता है। चौथा यह है कि विगत दशकों में सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पर आधारित कुछ नवीन सेवाएं महत्वपूर्ण और अनिवार्य हो गई, अपरिहार्य हो गई है और इन सेवाओं के उत्पादन में तीव्र वृद्धि हो रही है, यानी तेजी से, है ना। दोस्तों याद कीजिए, सॉरी याद कीजिए कह रहा हूँ, अध्याय चार में हम इन नवीन सेवाओं और न, इनके प्रसार के कारणों की चर्चा विस्तार से करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो हमें क्या याद रखना चाहिए कि सेवा क्षेत्र की सभी सेवाओं में समान रूप से समृद्धि नहीं हो रही है। भारत में सेवा क्षेत्र कई तरह के लोगों को नियोजित करते हैं। एक और उन सेवाओं की संख्या सीमित है जिसमें अत्यंत कुशल और शिक्षित श्रमिकों को रोजगार मिलता है, और दूसरी ओर बहुत अधिक संख्या में लोग छोटी दुकानों, मरम्मत कार्यों, परिवहन जैसी सेवाओं में लगे हुए हैं। वे लोग बड़ी मुश्किल से जीविका निर्वाह कर पाते हैं और वे इन सेवाओं में इसलिए लगे हुए दोस्तों क्योंकि उनके पास कोई अन्य वैकल्पिक अवसर नहीं है, और इसी कारण सेवा क्षेत्रकों के केवल कुछ भागों का ही महत्व बढ़ रहा है और हम इनके बारे में अगले खंड में विस्तार से पढ़ेंगे। अब समझते हैं अधिकांश लोग कहाँ पर नियोजित हैं। दोस्तों, सकल घरेलू उत्पाद में तीनों क्षेत्रों की प्रतिशत हिस्सेदारी ये जो आलेख दो है ये प्रस्तुत करता है। ठीक है, आप इसे देख सकते हैं, प्रतिशत हिस्सेदारी प्रस्तुत करता है। अब 40 वर्षों में क्षेत्रकों के बदलते महत्व को प्रत्यक्ष हम यहाँ पर आलेख दो द्वारा देख सकते हैं। तिहत्तर चौहत्तर में आप देखेंगे कि जो प्राथमिक क्षेत्र है उसका योगदान अधिक था, लेकिन तेरह चौदह में इसका योगदान सबसे कम हो गया और सबसे अधिक किसका हो गया?
सेवा क्षेत्र यानी तृतीयक क्षेत्र का, ठीक है। वहीं द्वितीय क्षेत्र यानी औद्योगिक क्षेत्र का योगदान भी बढ़ा हुआ हम देख सकते हैं, लेकिन जो कम हो गया है सबसे अधिक वो प्राथमिक क्षेत्र का है, ठीक है ना। दोस्तों, भारत के संदर्भ में यह एक उल्लेखनीय तथ्य भी है कि सकल घरेलू उत्पाद में तीनों क्षेत्रों की हिस्सेदारी में परिवर्तन हुआ है, फिर भी रोजगार में ऐसा ही परिवर्तन नहीं हुआ है। आलेख तीन की आप बात कर लीजिए, इसे देख लीजिए, उन्नीस सौ सतहत्तर और अठहत्तर और दो हज़ार सत्रह अठारह। प्राथमिक क्षेत्रक में अभी भी ज़्यादा लोग जो है वो काम करते हैं। औद्योगिक क्षेत्र में भी संख्या बड़ी है, तृतीय क्षेत्रक सेवा क्षेत्रक में भी बड़ी है, लेकिन आज भी जनसंख्या का बड़ा हिस्सा किस क्षेत्रक में काम करता है, वो है प्राथमिक क्षेत्रक। दोस्तों, प्राथमिक क्षेत्रक से रोजगार का ऐसा ही क्षेत्रक स्थानांतरण क्यों नहीं हुआ? इसका कारण यह है कि द्वितीय और तृतीय क्षेत्रक में रोजगार के पर्याप्त अवसरों का सृजन नहीं हुआ है। दोस्तों, यद्यपि इस अवधि में वस्तुओं के औद्योगिक उत्पादन में तीन गुना से ज़्यादा वृद्धि हुई है, परंतु औद्योगिक रो-, रोजगार में लगभग तीन गुना ही वृद्धि हुई है। और तृतीय क्षेत्र पर भी यही बात लागू होती है, सेवा क्षेत्र में उत्पादन में चौदह गुना वृद्धि हुई, लेकिन रोजगार में जो है इसमें पाँच गुना से भी कम वृद्धि हुई है। यह आंकड़ों की बात है, रिवीजन जितना आप करेंगे उतना आपको याद रहेगी। इसके परिणाम से दोस्तों हम देख सकते हैं कि देश में आधे से अधिक श्रमिक जो है प्राथमिक क्षेत्रक मुख्यतः कृषि क्षेत्र में काम कर रहे हैं, जिसका सकल घरेलू उत्पाद में योगदान लगभग एक छठा भाग है। और इसकी तुलना में दोस्तों द्वितीयक और तृतीय क्षेत्र का सकल घरेलू उत्पाद में बाकी हिस्सा है। हमें यह पता चलता है उन आलेखों को देख के जिन जिन्हें अभी हमने देखा था, चर्चा की थी। लेकिन दोस्तों ये क्षेत्र कम लोगों को रोजगार प्रदान करते हैं। क्या इसका अर्थ हम ऐसा लगा सकते हैं कि कृषि क्षेत्र में लगे श्रमिक अपनी क्षमता से कम उत्पादन कर रहे हैं, या क्या इसका अर्थ यह है कि कृषि में आवश्यकता से अधिक लोग लगे हुए हैं, अतएव यदि आप कुछ लोगों को कृषि क्षेत्र से हटा देते हैं तो भी उत्पादन प्रभावित नहीं होगा। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो कृषि क्षेत्र के श्रमिकों में अल्प बेरोजगारी है। ये क्या होता है इसे समझिए। देखिए, एक छोटा सा किसान लक्ष्मी का इसमें उदाहरण लेते हैं, जिसके पास में दो हेक्टेयर की असिंचित भूमि है, जो सिंचाई के लिए केवल वर्षा पर निर्भर है और ज्वार और अरहर जैसी फसलें यहाँ पर उपजाई जाती है। उसके परिवार के पाँच सदस्य जो है उस भूमि पर वर्ष भर काम करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि उन्हें कहीं और रोजगार उपलब्ध नहीं है। अब हम देखेंगे कि प्रत्येक व्यक्ति काम कर रहा है, कोई बेकार नहीं है, परंतु वास्तव में उनका श्रम प्रयास विभाजित है, यानी कि बटा हुआ है। प्रत्येक व्यक्ति कुछ काम कर रहा है, परंतु किसी को भी पूर्ण रोजगार प्राप्त नहीं है। यह अल्प बेरोजगारी की स्थिति है जहां पर लोग प्रत्यक्ष रूप से काम कर रहे हैं, लेकिन सभी अपनी क्षमता से काम करते हैं, है ना, कम काम करते हैं। इस प्रकार की दोस्तों अल्प बेरोजगारी को छिपी हुई कहते हैं, क्योंकि यह उन लोगों की बेरोजगारी है जिनके पास कोई रोजगार जो है नहीं है और बेकार बैठे हुए हैं। ये अलग है खुली बेरोजगारी। इसीलिए ये अलग है किससे? खुली बेरोजगारी से, इसलिए इसे प्रच्छन्न बेरोजगारी भी कहा जाता है। अब समझिए, अभी लक्ष्मी का उदाहरण देखा, अब भूस्वामी सुखराम को देख लेते हैं। अपनी ज़मीन पर काम करने के लिए लक्ष्मी के परिवार के एक या दो सदस्यों को भाड़े पर ले जाता है। अब लक्ष्मी के परिवार को मजदूरी के द्वारा कुछ अतिरिक्त आय हो जाती है और चूंकि आपको छोटे से भूखंड पर काम करने के लिए पांच लोगों की ज़रूरत नहीं है, अतः दो लोगों के चले जाने से कृषि उत्पादन प्रभावित नहीं होता। तो इस उदाहरण में दो सदस्य किसी कारखानों में भी काम करने के लिए जा सकते हैं। एक बार फिर परिवार की कमाई में वृद्धि होगी और वे लोग अपनी भूमि से पहले जैसे उत्पादन करते रहेंगे, यानी उस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। मुझे उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी। दोस्तों, भारत में लक्ष्मी की तरह लाखों किसान हैं। इसका क्या अर्थ है कि यदि हम कुछ लोगों को कृषि क्षेत्र से हटा दें और उन्हें कहीं और समुचित रोजगार उपलब्ध करा दें तो भी कृषि उत्पादन पर बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसकी अपेक्षा कोई अन्य रोजगार करने से लोगों की आय से परिवार के कुल आय में वृद्धि होगी। दोस्तों, अभी हमने अल्प बेरोजगारी की बात की, यह दूसरे क्षेत्रों में भी हो सकती है। उदाहरण के तौर पर शहरों में सेवा क्षेत्र में हजारों अनियत जो है श्रमिक हैं जो दैनिक रोजगार की तलाश करते हैं, प्लम्बर, पेंटर, मरम्मत कार्य जैसे रोजगार करते हैं और अन्य लोग असुविधाजनक विषम काम करते हैं। उनमें से कई रोजाना काम नहीं पाते। इसी प्रकार हम सेवा क्षेत्र के कुछ लोगों को सड़कों पर ठेला खींचते अथवा चीज़ें बेचते हुए देखते हैं, जहाँ वे पूरा दिन बिता देते हैं परंतु बहुत कम कमा पाते हैं। दोस्तों, वे यह काम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनके पास कोई बेहतर अवसर नहीं है, है ना। दोस्तों, अब समझ में आएगा कि अतिरिक्त रोजगार का सृजन कैसे किया जा सकता है जिसकी आवश्यकता अधिक है। दोस्तों, इस चर्चा से हम ये देख सकते हैं कि कृषि क्षेत्र में अल्प रोजगारी की, अल्प जो बेरोजगारी है उसकी गंभीर स्थिति बनी हुई है। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें बिल्कुल रोजगार नहीं मिला है। लोगों के लिए रोजगार की वृद्धि कैसे की जा सकती है, हम इसमें कुछ तरीकों को देखते हैं। हम लक्ष्मी और उसके दो हेक्टेयर असिंचित भूखंड का उदाहरण ले लेते हैं। उसके परिवार की भूमि की सिंचाई हेतु एक कुएं का निर्माण करने के लिए सरकार कुछ मुद्रा व्यय कर सकती है या बैंक ऋण प्रदान कर सकता है। तब लक्ष्मी अपनी भूमि की सिंचाई करने में सक्षम होगी और रबी मौसम में एक दूसरी फसल गेहूं वह उपजाती है। हम मान लेते हैं कि एक हेक्टेयर गेहूं की फसल से दो लोगों को 50 दिनों बीज डालने, पानी देने, खाद डालने और कटाई में तक रोजगार प्रदान कर सकती है। अतः दोस्तों, परिवार के दो अन्य सदस्यों को अपनी ज़मीन में रोजगार मिल सकता है। अब मान लेते हैं कि ऐसे कई खेतों की सिंचाई के लिए एक नए बांध का निर्माण किया जाता है अथवा एक नहर खोदी जाती है। इससे कृषि क्षेत्र में रोजगार के अनेक अवसर जो है वो सृजित हो जाएंगे और अल्प बेरोजगारी की समस्या अपने आप कम हो जाएगी। दोस्तों, अब यह मान लीजिए कि लक्ष्मी और दूसरे किसान पहले की तुलना में अधिक उत्पादन करते हैं। उन्हें कुछ उत्पाद बेचने की भी आवश्यकता होगी और इसके लिए उन्हें अपना उत्पाद नज़दीक के शहर में ले जाने की आवश्यकता हो सकती है। यदि सरकार परिवहन और फसलों के भंडारण पर अथवा बेहतर ग्रामीण सड़कों के निर्माण पर कुछ पैसा निवेश कर दे तो छोटे ट्रक सब जगह पहुंच जाते हैं और इस तरीके से लक्ष्मी जैसे अनेक किसान जिन्हें अब पानी की सुविधा उपलब्ध है, फसलों की उपज और विक्रय कर सकते हैं और इस कार्य से केवल किसानों को ही उत्पादक रोजगार उपलब्ध नहीं हो सकता, बल्कि परिवहन और व्यापार जैसी सेवाओं में लगे लोगों को भी रोजगार प्राप्त हो सकता है। दोस्तों, लक्ष्मी की ज़रूरत केवल पानी तक सीमित नहीं है। खेती करने के लिए उसे बीजों, उर्वरकों, कृषिगत उपकरणों और पानी निकालने के लिए पंप सीटों सेटों की भी आवश्यकता पड़ती है, ज़रूरत है। और एक गरीब किसान होने के कारण दोस्तों वह सभी चीज़ों पर खर्च नहीं कर सकती, इसलिए उसे साहूकारों से पैसा उधार लेना होगा, उच्च ब्याज दर पर वापस करना पड़ेगा। यदि स्थानीय बैंक उचित ब्याज दर पर उसे आ, साख प्रदान करता है, ऋण देता है, तो वह इन सभी चीज़ों को उचित समय पर खरीदने और अपनी भूमि पर खेती करने में सक्षम होगी। इन सब का अर्थ क्या निकलता है? तात्पर्य यह है कि पानी के साथ साथ कृषि में सुधार के लिए किसानों को सस्ते कृषि साख भी प्रदान करने की ज़रूरत है। दोस्तों, इस विषय में हम और अध्ययन करेंगे अध्याय चार में। इसके बाद में यहाँ पर एक और अन्य तरीके से समस्या का समाधान दिखाया गया है, एक और उदाहरण बताया गया है। इस उदाहरण को, ये छोटा सा उदाहरण है, मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, इसे ज़रूर पढ़िएगा, ठीक है। दोस्तों, अब हमें यहाँ पर यह बताया गया है कि क्या हम जानते हैं कि भारत में 60% जनसंख्या 5 से 29 वर्ष की आयु की है। इनमें से इक्यावन प्रतिशत के लगभग ही विद्यालय जाते हैं और शेष खास करके 18 वर्ष या उससे कम आयु के जो बच्चे हैं वो विद्यालय नहीं जाते। वे या तो घर पर रहते होंगे या उनमें से अधिकतर जो है वो बाल श्रम करते हैं, है ना, बाल श्रमिक के रूप में काम कर रहे हैं। यदि ये बच्चे भी विद्यालय जाने लग गए तो हमें और अधिक जो है दोस्तों भवनों, अध्यापकों और अन्य कर्मचारियों की आवश्यकता होगी। दोस्तों, योजना आयोग पूर्व वर्तमान में नीति आयोग है, किए गए एक अध्ययन के अनुसार अकेले शिक्षा क्षेत्र में लगभग 20 लाख रोजगारों का सृजन किया जा सकता है। इस प्रकार यदि हमें स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार करना है तो ग्रामीण क्षेत्रों में काम करने वाले और अधिक डॉक्टरों, नर्सों और स्वास्थ्य कर्मचारियों की आवश्यकता पड़ेगी, है ना। ये दोस्तों कुछ ऐसे तरीके हैं जिनसे रोजगार का सृजन होगा और हम विकास के महत्वपूर्ण पहलुओं पर विचार कर पाने में भी सक्षम होंगे, जिन पर हम अध्याय एक में चर्चा कर चुके हैं। दोस्तों याद रखिए, प्रत्येक राज्य या प्रदेश में वहां के निवासियों की आय और उनके रोजगार में वृद्धि करने की संभावना होती है। यह पर्यटन या क्षेत्रीय शिल्प उद्योग अथवा सूचना प्रौद्योगिकी जैसे नवीन सेवाओं के माध्यम से हो सकता है। इनमें से कुछ के लिए समुचित योजना एवं सरकारी सहायता की आवश्यकता है। उदाहरण के लिए योजना आयोग के अध्ययन के अनुसार यदि पर्यटन क्षेत्र में सुधार होता है तो हम प्रतिवर्ष पैंतीस लाख से अधिक लोगों को अतिरिक्त रोजगार प्रदान कर सकते हैं। दोस्तों, हम जानते हैं कि चर्चा किए गए कुछ सुझावों के अमल में लंबा समय लगेगा, है ना। यह कोई ऐसा काम तो है नहीं जो बहुत जल्दी हो जाएगा कुछ ही समय में, इसमें लंबा समय लग सकता है। अतः छोटी अवधि के लिए हम कुछ द्रुत उपायों की हमें आवश्यकता है। अब ये क्या है, इसे समझिए। इसे ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ने अभी भारत में लगभग 625 जिलों में दोस्तों काम का अधिकार लागू करने के लिए कानून बनाया है। इसे महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005, जिसे महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार अधिनियम 2005 इस तरह शॉर्ट में आप देख सकते हैं, कहते हैं, है ना।
तो इसके अंतर्गत उन सभी लोगों को काम करने में सक्षम है वो लोग जो, जो और जिन्हें काम की ज़रूरत है, उनको सरकार द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में वर्ष में सौ दिन के रोजगार की गारंटी दी गई है। यदि सरकार रोजगार उपलब्ध कराने में असफल रहती है तो वह लोगों को बेरोजगारी भत्ता देगी। और दोस्तों, अधिनियम के अंतर्गत उस तरह के कामों को वरीयता दी जाएगी जिनसे भविष्य में भूमि के उत्पादन बढ़ाने में मदद यानी सहायता मिलती है। ठीक है दोस्तों, अब हम देखते हैं संगठित और असंगठित के रूपों में क्षेत्रकों का विभाजन। दोस्तों, अब हम आर्थिक कार्यों को विभाजित करने के एक अन्य तरीके का परीक्षण करते हैं और इसे लोगों के नियोजित होने के आधार पर देखेंगे। दोस्तों, उनके काम करने की शर्तें क्या है, क्या कोई नियम और विनियम है जिनका उनके रोजगार के संदर्भ में अनुपालन किया जाता है। दोस्तों, कांता, यहाँ पर ये जो दिखाई गई महिला है यह है कांता, है ना। कांता संगठित क्षेत्र में काम करती है। संगठित क्षेत्र में वे उद्यम व अथवा कार्य स्थान आते हैं जहां रोजगार की अवधि नियमित होती है, है ना, और इसलिए लोगों के पास सुनिश्चित काम होता है। वे क्षेत्रक सरकार द्वारा पंजीकृत होते हैं और उन्हें सरकारी नियमों विनियमों का अनुपालन करना होता है। दोस्तों, इन नियमों एवं विनियमों का अनेक विधियों जैसे कारखाना अधिनियम, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम, सेवानुदान अधिनियम, दुकान एवं प्रतिष्ठान अधिनियम, है ना, इत्यादि में उल्लेख यहाँ पर जो है किया गया है। दोस्तों, इसे संगठित क्षेत्र कहते हैं क्योंकि इसकी कुछ औपचारिक प्रक्रिया और कार्यविधि है और कुछ लोग किसी के द्वारा नियोजित नहीं होते बल्कि स्वतः काम कर सकते हैं। परंतु दोस्तों याद रखिए, वे भी अपने को सरकार के समक्ष पंजीकृत कराते हैं और नियमों एवं विनियमों का अनुपालन करते हैं। दोस्तों, संगठित क्षेत्र के कर्मचारियों को रोजगार सुरक्षा के लाभ मिलते हैं। उनसे एक निश्चित समय एक ही काम करने की आशा की जाती है। यदि वे अधिक काम करते हैं तो नियोक्ता द्वारा उन्हें अतिरिक्त वेतन दिया जाता है। वे नियोक्ता से कई दूसरे लाभ जो है वो भी प्राप्त करते हैं। ये लाभ क्या है? सेवेतन छुट्टी, सवेतन छुट्टी, अवकाश काल में भुगतान, भविष्य निधि, सेवानुदान इत्यादि ये पाते हैं। वे चिकित्सकीय लाभ पाने के हकदार होते हैं और नियमों के अनुसार कारखाना मालिक को पेयजल और सुरक्षित कार्य पर्यावरण जैसी सुविधाओं को सुनिश्चित करना होता है। जब वे सेवानिवृत्त यानी रिटायर होते हैं तो उन्हें पेंशन भी प्राप्त करते हैं। दोस्तों, इसके विपरीत कमल असंगठित क्षेत्रक में काम करता है। असंगठित क्षेत्रक छोटी और छोटी और बिखरी इकाइयों जो कि अधिकांशतः सरकारी नियंत्रण से बाहर होती है से निर्मित होता है और इस क्षेत्र के नियम और विनियम तो होते हैं परंतु उनका अनुपालन नहीं होता है। वे कम वेतन वाले रोजगार हैं और प्रायः नियमित नहीं हैं। यहाँ अतिरिक्त समय में काम करने, सवेतन छुट्टी, अवकाश, बीमारी के कारण छुट्टी इत्यादि का कोई प्रावधान नहीं है। आप याद रखिएगा। यहाँ पे हमें यह भी बताया दोस्तों कि रोजगार इनका सुरक्षित नहीं है। श्रमिकों को बिना किसी कारण काम से हटाया भी जा सकता है। कुछ मौसमों में जब काम कम होता है तो कुछ लोगों को काम से छुट्टी दे दी जाती है और बहुत से लोग नियोक्ता की पसंद पर निर्भर होते हैं। दोस्तों, इस क्षेत्र में काफ़ी संख्या में लोग अपने अपने छोटे कार्यों जैसे सड़कों पर विक्रय अथवा मरम्मत कार्य में स्वतः नियोजित हैं और इसी प्रकार किसानों अपने किसान जो है वो अपने खेतों में काम करते हैं और ज़रूरत पड़ने पर मजदूरी पर श्रमिकों को लगाते हैं।
अब समझते हैं असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों का संरक्षण कैसे किया जा सकता है। दोस्तों, संगठित क्षेत्रक अत्यधिक मांग पर ही रोजगार प्रस्तावित करता है, इस बात को आप समझिएगा। जब बहुत ज़्यादा मांग होगी तभी वहां पर रोजगार निकलेगा, है ना, काम किसी को दिया जाएगा। लेकिन संगठित क्षेत्रक में रोजगार के अवसरों में अत्यंत धीमी गति से वृद्धि हो रही है। यह भी आमतौर पर पाया जाता है कि संगठित क्षेत्रक असंगठित क्षेत्रक के रूप में काम करते हैं। वह ऐसी रणनीति करके वंचन एवं श्रमिकों को संरक्षण प्रदान करने वाली विधियों के अनुपालन से बचने के लिए अपनाते हैं। परिणाम स्वरूप बहुत से श्रमिक असंगठित क्षेत्र में काम करने के लिए विवश हुए हैं, जहां बहुत कम वेतन मिलता है और उनका प्रायः शोषण किया जाता है और उन्हें उचित मजदूरी नहीं दी जाती। दोस्तों, उनकी आय कम है और नियमित नहीं है, इस रोजगार में संरक्षण नहीं है और ना ही इसमें कोई लाभ है। सन 1990 में यह भी देखा गया है कि संगठित क्षेत्र के बहुत अधिक श्रमिक दोस्तों अपना रोजगार खोते जा रहे हैं। ये लोग असंगठित क्षेत्र में कम वेतन पर काम करने के लिए मजबूर हैं। अतः असंगठित क्षेत्र में और अधिक रोजगार की ज़रूरत के अलावा श्रमिकों को संरक्षण और सहायता की भी आवश्यकता है। दोस्तों, ये लाचार लोग कौन हैं जिन्हें संरक्षण की आवश्यकता है? ग्रामीण क्षेत्रों में असंगठित क्षेत्र मुख्यतः भूमिहीन कृषि श्रमिकों, छोटे और सीमांत किसानों, फसल बटाईदारों, कारीगरों जैसे बुनकरों, लोहारों, बढ़ई, सुनार से रचित होता है। दोस्तों, भारत में लगभग 80% ग्रामीण परिवार छोटे और सीमांत किसानों की श्रेणी में आते हैं। इन किसानों को समय से बीज, कृषि उपकरणों के साख, भंडारण सुविधा और विपणन केंद्र की पर्याप्त सुविधा उपलब्ध कराने की आवश्यकता है। दोस्तों, यहाँ पर हमें यह भी बताया है कि अगर हम बात करें शहरी क्षेत्रों की, तो शहरी क्षेत्रों में असंगठित क्षेत्र जो है वो मुख्यतः लघु उद्योगों के श्रमिकों, निर्माण, व्यापार एवं परिवहन में कार्यरत आकस्मिक श्रमिकों और सड़कों पर विक्रेता का काम करने वालों, सिर पर बोझा ढोने वालों श्रमिकों, वस्त्र निर्माण करने वाले वालों और कबाड़ उठाने वालों से रचित है, बना हुआ है। दोस्तों, लघु उद्योगों को भी कच्चे माल की प्राप्ति और उत्पाद के विपणन के लिए सरकारी मदद की आवश्यकता होती है। आकस्मिक श्रमिकों को शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों में संरक्षण दिए जाने की ज़रूरत है। दोस्तों, हम यह भी पाते हैं कि बहुसंख्यक श्रमिक अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ी जातियों से हैं जो असंगठित क्षेत्र में रोजगार करते हैं। दोस्तों, ये श्रमिक अनियमित और कम मजदूरी पर काम करने के अलावा सामाजिक भेदभाव के भी शिकार हैं। और अतः यहाँ पर दिया है कि आर्थिक एवं सामाजिक विकास के लिए असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों को संरक्षण सहायता अनिवार्य है। इस चित्र को देखिए, जब कारखाने बंद हो जाते हैं तब अनेक नियमित श्रमिक सब्जियां बेचते या ठेला खींचते या कुछ अन्य काम करते यहाँ पर देखे जा सकते हैं। दोस्तों, अब हम देखते हैं स्वामित्व आधारित क्षेत्रक, सार्वजनिक और निजी क्षेत्रक। दोस्तों, आर्थिक गतिविधियों को क्षेत्रकों में वर्गीकृत करने का एक अन्य तरीका हो सकता है। परिसंपत्तियों का स्वामी और सेवाओं की उपलब्धता के लिए जिम्मेदार व्यक्ति कौन है? दोस्तों, सार्वजनिक क्षेत्र में अधिकांश परिसंपत्तियों पर सरकार का स्वामित्व होता है और सरकार ही सभी सेवाएं उपलब्ध कराती है। निजी क्षेत्र में परिसंपत्तियों पर स्वामित्व और सेवाओं के वितरण की जिम्मेदारी एकल व्यक्ति या कंपनी के हाथों में होता है। दोस्तों, रेलवे अथवा डाकघर सार्वजनिक क्षेत्र के उदाहरण है, जबकि Tata iron and steel company limited, TISCO अथवा रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड जैसी कंपनियां निजी स्वामित्व में है ना, यानी यही उसके मालिक है, एक दो मालिकों के अंडर में है। दोस्तों, निजी क्षेत्र की गतिविधियों का ध्येय लाभ अर्जित करना होता है, है ना। इनकी सेवाओं को प्राप्त करने के लिए हमें इन सकल इन एकल स्वामियों और कंपनियों को भुगतान करना पड़ता है। सार्वजनिक क्षेत्र का ध्येय केवल लाभ कमाना नहीं होता, सरकार सेवाओं पर किए गए व्यय की भरपाई करो या अन्य तरीकों से करती है, है ना, करो या अन्य तरीकों से। दोस्तों, आधुनिक दिनों की अगर हम बात करें तो इसमें सरकार सभी तरह की गतिविधियों पर खर्च करती है, व्यय करती है। और ये गतिविधियां क्या है, आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा, है ना, सरकार ऐसी गतिविधियों पर व्यय क्यों करती है? तो अब देखिए, समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, कई ऐसी चीज़ें हैं जिनकी आवश्यकता समाज के सभी सदस्यों को होती है, लेकिन जिन्हें निजी क्षेत्र उचित कीमत पर उपलब्ध नहीं कराते। क्यों? क्योंकि इनमें से कुछ चीज़ों पर बहुत अधिक पैसे खर्च करने पड़ते हैं जो निजी क्षेत्रकों की क्षमता से बाहर होते हैं। इन चीज़ों का इस्तेमाल करने वाले हजारों लोगों से पैसा एकत्र करना भी दोस्तों सरल नहीं है, आसान नहीं है। फिर यदि वे चीज़ों को उपलब्ध कराते हैं तो वो इसकी ऊंची कीमत वसूलते हैं, जैसे सड़कों, पुलों, रेलवे पत्तनों, बिजली आदि का निर्माण और बांध आदि से सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराना, है ना। दोस्तों, इसीलिए सरकार ऐसी भारी व्यय व्यय जो है स्वयं उठाती है और सभी लोगों के लिए इन सुविधाओं को सुनिश्चित करती है। अब समझिए, कुछ गतिविधियां दोस्तों ऐसी ही है जिन्हें सरकारी समर्थन की ज़रूरत पड़ती है। निजी क्षेत्र उन उत्पादनों अथवा व्यवसायों को तब तक जारी नहीं रख सकते जब तक सरकार उन्हें प्रोत्साहित नहीं करती। जैसे उत्पादन मूल्य पर बिजली की बिक्री से बहुत से उद्योगों में वस्तुओं की उत्पादन लागत में वृद्धि हो सकती है। अनेक इकाइयाँ, विशेष करके लघु इकाइयों की अगर हम बात करें तो बंद हो सकती है। यहाँ सरकार उस दर पर बिजली उत्पादन और वितरण के लिए कदम उठाती है जिस पर ये उद्योग बिजली खरीद सकते हैं। दोस्तों, सरकार लागत का कुछ अंश वहन करती है। इसी प्रकार से भारत सरकार किसानों से उचित मूल्य पर गेहूं और चावल खरीदती है, इसे अपने गोदामों में भंडारित करती है और राशन दुकानों के माध्यम से उपभोक्ताओं को कम मूल्य पर बेचती है। दोस्तों, हमने कक्षा नौ में खाद्य सुरक्षा अध्याय में इसके विषय में पढ़ा था। सरकार लागत का कुछ भाग जो है वो वहन करती है और इस प्रकार सरकार किसानों और उपभोक्ताओं दोनों को सहायता पहुंचाती है। दोस्तों, अधिकतर आर्थिक गतिविधियां ऐसी है जिनकी प्राथमिक जिम्मेदारी सरकार पर है।
इन पर व्यय करना सरकार की अनिवार्यता है, जैसे सभी के लिए स्वास्थ्य और शिक्षा सुविधाएं उपलब्ध करवाना। हमने पहले अध्याय में कुछ गतिविधियों पर दोस्तों विचार किया है। समुचित ढंग से विद्यालय चलाना, गुणात्मक शिक्षा हो गई, विशेष करके दोस्तों प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराना सरकार का ही कर्तव्य है, यह हम जानते हैं। भारत में निरक्षरों की संख्या विश्व में सबसे अधिक है, यह बात आप समझिएगा। और इसी प्रकार हम जानते हैं कि भारत के लगभग आधे बच्चे कुपोषण के शिकार हैं और उनमें से एक चौथाई गंभीर रूप से बीमार है। हमने शिशु मृत्यु दर के बारे में भी पढ़ा है। ओडिशा इकतालीस अथवा मध्य प्रदेश सैंतालीस का शिशु मृत्यु दर विश्व के कुछ निर्धनतम भागों से अधिक है। सरकार को भी दोस्तों मानव विकास के पक्षों जैसे कि सुरक्षित पेयजल की उपलब्धता, निर्धनों के लिए आवासीय सुविधाएं और भोजन और पोषण कर देने के पर ध्यान देने की आवश्यकता है। दोस्तों सरकार का यह भी कर्तव्य है कि वह बजट बढ़ाकर अत्यंत गरीबों, निर्धनों की और देश के पूर्णतः उपेक्षित भागों की देखभाल करे। अब सारांश को समझते हैं। दोस्तों इस अध्याय में हमने आर्थिक गतिविधियों को कुछ सार्थक समूहों में विभाजित करने के तरीकों का अध्ययन किया। इसका एक तरीका यह परीक्षण करना है कि गतिविधि प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रक में से किससे संबंधित है। दोस्तों भारत के विगत 30 वर्षों के आंकड़े प्रदर्शित करते हैं कि यद्यपि जीडीपी में सबसे अधिक योगदान तृतीय क्षेत्र में उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं का है, लेकिन रोजगार अधिकांशतः प्राथमिक क्षेत्र में ही मिलता है। दोस्तों हमने यह भी देखा है कि देश में रोजगार के अवसरों की वृद्धि के लिए क्या किया जा सकता है। दूसरे वर्गीकरण में हम संगठित या असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोगों पर विचार करते हैं। अधिकांशतः लोग असंगठित क्षेत्रों में काम कर रहे हैं और उनके लिए संरक्षण अनिवार्य है। हमने सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों की गतिविधियों के बीच का अंतर का अध्ययन किया, देखा कि सार्वजनिक गतिविधियों को कुछ निश्चित क्षेत्रों पर केंद्रित करना अनिवार्य क्यों है। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि यह अध्याय आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा और अगर यह अध्याय आपको समझ में आया है तो ज़रूर शेयर कीजिएगा इस वीडियो की लिंक को, साझा कीजिएगा अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों, सहपाठियों, परिजनों के साथ में, ताकि वे भी इस वीडियो को देख पाएँ, इस जानकारी को समझ पाएँ। जल्द ही मुलाकात होगी अगले अध्याय के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।